C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा साथ की विज्ञान की पाठ्थे पुस्तक प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ दो शीर्शक प्राणियों में पोशन प्रिष्ट बारह से चौबीस तक तो आईए अब सुनते हैं पाठ दो शीर्शक प्राणियों में पोशन प्रिष्ट बारह पाठ दो प्राणियों में पोशन आपने अध्याय एक में सुना है कि पादप यानि पौधे अपना भोजन प्रकाश शंसलेशन द्वारा स्वयम बना सकते हैं परन्तु प्राणी यानि जन्तु ऐसा नहीं कर सकते। प्राणी अपना भोजन प्रत्यक्ष अत्वा परोक्ष रूप से पौधों से प्राप्त करते हैं। कुछ प्राणी सीधे ही पौधों का भक्षन करते हैं, जबकि कई अन्य उन जन्तुओं को अपना आहार बनाते हैं, जो पौधे खाते हैं। कुछ जन्तु, पौधों एवं जन्तु दोनों को खाते हैं। याद रखी कि मानव सहिच सभी जीवों को वृधिकरने, शरीर को स्वस्थ एवं गतिशील बनाय रखने के लिए खाद्य पदार्थों की आवश्यक्ता होती है। प्राणियों के पोशन में पोशक तत्वों की आवश्यक्ता आहार के अंतर ग्रहन यानि भूजन ग्रहन करने की विधी और शरीर में इसके उप्योग की विधी सन्निहित यानि सम्मिलित है। आपने कक्षा चह में सुना है कि खाद्य यानि भूजन के अनेक संघटक हैं। समरण कर उनके नाम लिखिए। यहां चार रिक्स थान दिये गए हैं, जिन में आपको समरण करके उन संघटकों के नाम लिखने हैं। कार्बो हाइडरेट जैसे कुछ संघटक जटिल पदार्थ हैं। अनेक जन्तु इन जटिल पदार्थों का उप्योग सीधे इसी रूप में नहीं कर सकते। अतहा उन्हीं सरल पदार्थों में बदलना आवश्चक है। जैसा की प्रिष्ट बारह पर दिये गए आरेख में बताया गया है। इस आरेख में बताया गया है कि कैसे जटिल पदार्थ सरल पदार्थों में परिवर्तित हो जाते हैं। लिखा है जटिल खाद्य पदार्थों को सरल्प पदार्थों में परिवर्तित होना या तूटना विखंडन कहलाता है तथा इस प्रक्रम को पाचन कहते हैं दो दशमलव एक खाद्य अंतर ग्रहन की विभिन विधियां बोजन के अंतर ग्रहन की विधी विभिन जीवों में भिन भिन होती है मधुमक्खी एवं मर्मर पक्षी यानि की हमिंग बर्ड पौधों का मगरंद चूसते हैं मानव एवं कुछ अन्य जन्तुओं में शिशु मा का दूद पीते हैं अजगर जैसे सर्पवंच के प्राणी अपने शिकार को समूचा ही निगल जाते हैं कुछ जली ये प्राणी अपने आसपास पानी में तेरते हुए खादे कणों को च्छान कर उनका भक्षन करते हैं प्रिया कलाप 2.1 सारिनी 2.1 में दिये गए जन्तुओं के भोजन के प्रकार एवं पोशन प्राप्त करने की विधी कौन सी है यहां प्रिष्ट बारह पर सारिनी 2.1 में अंतर ग्रहन की विभिन विधियां बताई गई हैं यहां अलग-अलग जन्तुओं को नाम लिखा है उनके आहार का प्रकार और आहार की विधी आपको लिखनी है अलग-अलग जन्तुओं जिनका नाम यहां दिया गया है तितली और मक्षी इस सारिनी के साथ लिखा हुआ है आहार की विधी छीलना, चबाना, काटना या वेधन, पकड़ना तथा निगलना, साइफनी, स्पंजी, चूशन, इत्यादी अपने प्रेक्षन सारिनी 2.1 में लिखिए आप पाएंगे कि सारिनी में साथ में लिखी गई खाद अंतर ग्रहन की विधियां, उन विधियों का विवरण लिखने में सहायक हैं, जिन से जन्तु भोजन का अंतर ग्रहन करते हैं प्रिष्ठ 13, यहां प्रिष्ठ 13 पर चित्र 2.1 यानी स्टार फिश का चित्र बताया गया है, साथ ही लिखा है अद्भुत सत्या स्टार फिश यानी तारा मचली कैल्शम कार्बोनेट के कठोर कवच वाले जन्तुओं का आहार करती है, जैसा की चित्र 2.1 एक में दिया गया है कवच खोलने के बाद यह अपने मुख से अपना अमाशय बाहर निकालती है तथा जन्तु के कोमल भागों को खाती है आमाशय वापस शरीर में चला जाता है तथा आहार धीरे धीरे पचता है 2.2 मानव में पाचन हम अपने मुख द्वारा भोजन का अंतर ग्रहन करते हैं, इसे पचाते हैं तथा फिर उसका उप्योग करते हैं आहार का बिना पचा भाग मल के रूप में निश्कासित किया जाता है क्या आपने कभी ये जानने का प्रयास किया है कि शरीर के अंदर भोजन का क्या होता है भोजन एक सतत नली से गुजरता है जो मुख ग्रहका से प्रारंब होकर गुदा तक जाती है इस नली को विभिन भागों में बाट सकते हैं पहला मुख गुहिका दूसरा ग्रास नली या ग्रसिका तीसरा आमाशाय चौथा क्षुद्रांत्र यानि छोटी आंत पांचवा ब्रहदांत्र यानि बड़ी आंत जो मलाशह से जुड़ी होती है क्या ये बहुत लंबा मार्ग नहीं है ये सभी भाग मिलकर आहार नाल यानि पाचण नली का निर्मान करते हैं जैसे जैसे भोजन विभिन भागों से गुजरता है उसके विभिन घटकों का पाचण भी क्रमिक रूप से होता जाता है आमाशह की आंतरिक भित्ती शुद्रांत्र तथा आहार नाल से संबंध विभिन ग्रंथियां जैसे की लाला ग्रंथी यक्रित अग्न्याशह पाचक रस स्त्रावित करती है पाचक रस जटल पदार्थों को उनके सरल रूप में बदल देते हैं आहार नाल एवं संबंध ग्रंथियां मिलकर पाचन तंत्र का निर्मान करते हैं ये पूरी प्रणाली चित्र 2.2 में दी गई है इस चित्र में मानफ पाचन के अलग-अलग भागों को बताया गया है सबसे पहले है मुख गुहिका उसके बाद है लाला ग्रंथि इसके बाद ग्रसिका फिर यकृत पित्ताशय और आमाशय फिर अग्नियाशय क्षुद्रांत्र यानी छोटी आंत और फिर ब्रहदांत्र यानी बड़ी आंत उसके बाद मलाशय और अंत में गुदा आईए अब हम जाने कि आहार नाल के विभिन भागों में भुजन का क्या होता है मुख एवं मुख गुहिका भुजन का अंतर ग्रहन मुख द्वारा होता है आहार को शरीर के अंदर लेने की क्रिया अंतर ग्रिहन कहलाती है प्रिष्ठ चौदह बूजो चित्र दो दशमलव दो में दिखाई गई अत्यदिक कुंडलित शुद्रांत्र को देखकर आश्चर चकित है वह इसकी लंबाई जानना चाहता है क्या आप इसका अनुमान लगा सकते है प्रिष्ठ संख्या सत्रह में इसकी सन निकट लंबाई दी गई है कल्पना कीजिए कि इतनी लंबी सन रचना हमारे शरीर के छोटे से हिस्से में किस प्रकार समाई हुई है हम दातों की सहायता से भोजन चबाते हैं तथा यांत्रिक विधिद्वारा उसे छोटे-छोटे टुकडों में पीस डालते हैं प्रतेक दात मसूणों के बीच अलग-अलग गर्तिका यानि सौकेट में धसा होता है जैसा की चित्र 2.3 में बताया गया है हमारे दातों की आकरिती भिन-भिन है तथा उनके कारे भी भिन है इसके अनुसार उन्हें अलग-अलग नाम दिये गए हैं जैसा की 2.3 चित्र में बताया गया है यहां प्रिष्ठ 14 पर चित्र 2.3 दिया गया है जिसमें दातों की विवस्था तथा विभिन प्रकार के दातों के विशे में बताया गया है यहां चार प्रकार के अलग-अलग दात दिये गए हैं चवर्नक, अग्रचवर्नक, रद्नक और क्रिंतक क्रिया कलाप 2.2 अपने हाद धोई दरपन में देखते हुए अपने दातों की गणना कीजिए अपनी तरजनी से दातों को छूकर महसूस कीजिए आपके मुख में कितने प्रकार के दात हैं एक सेब अथवा रोटी का टुकड़ा लेकर उसे काटिये आप उसे काटने या करतन एवं दंशन के लिए किन दातों का उप्योग करते हैं कौन से दात खादिपदार्थों को चीरने यानि वेधन और फाड़ने के काम आते हैं उन दातों को भी पहचानिये जो चबाने एवं पीसने के काम आते हैं अपने प्रेक्षन सारणी 2.2 में लिखिए हमारे मुख में लाला ग्रंथी होती है जो लाला रस यानि लार स्रावित करती है क्या आप जानते हैं कि लाला रस का भोजन पर क्या प्रभाव पड़ता है आईए इसका पता लगाए सारणी 2.2 यहां फ्रिष्ट 14 पर दी गई है जिसमें दात के प्रकार एवं उनके कार बताए गए है दातों के प्रकार में लिखे हैं करतन एवं दंशन वाले दात चीरने एवं फाड़ने वाले दात चबाने एवं पीसने वाले दात दातों की संख्या यानि निचला जबडा और उपरी जबडा और साथ ही इनका योग आपको यहां इस सारणी में लिखने है दूद के दात तथा स्थाई दात क्या आपको याद है कि कुछ वर्ष पूर्व आपके दात गिरने लगे थे हमारे दातों का प्रथम सेट शैशव काल में निकलता है तथा लगभग आठ वर्ष की आयू तक ये सभी दात गिर जाते हैं इन्हें दूद के दात कहते हैं इन दातों के स्थान पर दूसरे दात निकलते हैं जिने स्थाई दात कहते हैं सामान्य स्वस्थ व्यक्ति के स्थाई दात पूरे जीवन भर बने रहते हैं तथा भी व्रिद्धा वस्था में ये प्रायह गिरने लगते हैं प्रिष्ट पंद रहे क्रिया कलाप 2.3 दो परकनलिया लीजिए उन्हें A तथा B चिन्हित कीजिए परकनली A में एक चम्मच उबले चावल डालिए एक चम्मच उबले चावल मुख से लेकर 3-5 मिनट तक चबाईए तथा इन्हें दूसरी परकनली B में लीजिए दोनों परकनलियों में 3-4 ml जल डालिए जैसा की चित्र 2.4 में बताया गया है अब दोनों परकनलियों में आयोडीन विलियन की 2-3 बूंदेन डालिए तथा उनका प्रेक्षण कीजिए आप परकनली A तथा B में क्या अंतर देखते हैं परकनली के रंग में परिवर्दन क्यों आता है परणामों की चर्चा अपने मित्रों एवं अध्यापक से कीजिए लाला रस चावल के मंड को शरकरा में बदल देता है यहां प्रिष्ट पंद्रह पर दो परकनलियों A तथा B के माध्यम से मंड पर लार का प्रभाव बताया गया है प्रिष्ट पंद्रह पर चित्र 2.4 में मंड पर लार का प्रभाव बताते हुए एक चित्र दिया हुआ है इसमें दो परख नलिया हैं जिन्हें A तथा B चिनहित किया गया है इसमें उबले हुए चावल, जल, चबाए हुए चावल, इवं आयोडीन विलेन किया गया है जीव एक मासल पेशी अंग है जो पीछे की और मुख गोहिका के अधर तल से जुड़ी होती है जैसा की चित्र 2.6 में जो की प्रिष्ट 15 पर दिया गया है में बताया गया है इसका अग्रभाग स्वतंत्र होता है और किसी भी दिशा में मुड सकता है क्या आपको जीव के कारग्यात हैं? हम बोलने के लिए जीव का उपयोग करते हैं इसके अतरिक ये भोजन में लार को मिलाने का कार करती है तथा निगलने में भी सहायता करती है जीव द्वारा ही हमें स्वाद का पता चलता है जीव पर स्वाद कलिकाएं होती हैं जिनकी सहायता से हमें विभिन प्रकार के स्वाद का पता चलता है मिठाईयां और दंतक्षे सामानित हमारे मुख में जीवानू पाय जाते हैं परन्तु उनसे हमें कोई हानी नहीं होती फिर भी खाने के पश्चात यदि हम दाथ एवं मुख साफ ना करें तो मुख में अनेक हानी कारक जीवानू वास करके व्रिधी करने लगते हैं ये जीवानू दाथों के बीच फसे भोजन की शरकरा का विखटन कर अमल निर्मोचित करते हैं ये जानने के लिए कि अमल क्या है? अध्याय पाँच पढ़िए अमल क्या है? ये अध्याए 5 में बताया गया है ये अमल धीरे धीरे दान्त को ख्षती पहुंचाते हैं जैसा की चित्र 2.5 में बताया गया है इसे दंत क्षय कहते हैं यदि समय रहते इसका उपचार ना किया जाए तो दातों में अस सहय पीड़ा होने लगती है तथा चरम अवस्था में तूट कर गिर जाते हैं चॉकलेट, ठंडे बेय तथा चीनी युक्त मिठाईयां वह अन्यपदार्थ दंतक शय के लिए मुखे रूप से उत्तरदाई होते हैं यहां प्रिष्ठ पंद्रह पर चित्र 2.5 में दंतक शय की क्रमिक अवस्थाएं बताई गई हैं जिसे चार चित्रों A, B, C, D के माध्यम से बताया गया है दूसरे चित्र में जोकी चित्र 2.6 है उसमें जीब पर स्वाद के विभिनक शयत्र बताई गई हैं प्रिष्ठ 16 है 2. अपने किसी मित्र की आँखों पर पट्टी बांध कर उससे अपनी जीब बाहर निकाल कर सीधी रखने को कहिए चित्र 2.6 में बताये गए जीब के विभिनक शयत्रों के उपर उपरोक्त में से किसी एक विलयन के नमूने की एक दो बूंदे रखिए विलयन रखने के लिए दांत कुरेदने की सीख का उपयोग करें इस प्रक्रिया को आन्य विलयनों के साथ दोहराईए प्रत्येक विलयन के लिए प्रथक प्रथक सीख का उपयोग कीजिए चार अपने मित्र से पूछिए कि जीब के किसक शेत्र से उसे मीठे, नमकीन, खटे एवं कड़वे का स्वाद अनभव होता है पांच अब अपने प्रेक्शन रिकॉर्ड करें तथा चित्र 2.6 में बताए गए प्रत्येक शीत्र में उस स्वाद का नाम लिखी जिसका समवेदन यानी अनुभव उसके द्वारा होता है अन्य सहपाठियों के साथ इस क्रिया कलाप को दोहराईए बोजन नली यानी ग्रसिका निगला हुआ ग्रासनली अत्वा ग्रसिका में जाता है जैसा की चित्र 2.2 में बताया गया है ग्रसिका गले एवं वक्ष से होती हुई जाती है ग्रसिका की भित्ति के संकुचन से बोजन नीचे की ओर सरकता जाता है वास्तव में संपूर्ण आहार नाल संकुचित होती रहती है तथा यह गती भोजन को नीचे की ओर धकेलती रहती है यही प्रक्रिया चित्र दो दशमलव साथ में बताई गई है कभी-कभी हमारा आमा शे खाय हुए भोजन को सुईकार नहीं करता फल स्वरूप वमन द्वारा उसे बाहर निकाल दिया जाता है ऐसी घटना याद कीजिए जब भोजन के बाद आपने वमन किया हो तथा इसके कारण के विशय में सोचिए अपने अभिभावकों एवं अध्यापक से इस विशय पर चर्चा कीजिए यहां प्रिश्च सोलह में चित्र 2.7 में ग्रसिका में भोजन की गती को बताया गया है यहां एक चित्र दिया गया है जिसमें भोजन ग्रसिका से होता हुआ आमाशय तक पहुँचता है इस पूरी प्रक्रिया को बताया गया है पहली जानना चाहती है कि वमन के समय बोजन विपरीत दिशा में किस प्रकार जाता है आमाशय आमाशय मोटी भित्ती वाली एक थैली नुमा सनरचना है ये चप्टा एवं जे की आकरती का होता है तथा आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग है ये एक ओर ग्रसिका यानी की ग्रास नली से खाद प्राप्त करता है तथा दूसरी ओर खफ़शुद्रांत्र में खुलता है प्रिश्च सत्रह आमाशय का आंतरिक अस्तर यानी की सत्र है शलेश्मल हाईड्रोक्लोरिक अमल तथा पाचक रस श्रावित करता है शलेशमल आमाशे के आंतरिक आस्तर को सुरक्षा प्रदान करता है अमल अनेक ऐसे जीवानों को नश्ट करता है जो भोजन के साथ वहां तक पहुँच जाते हैं साथ ही यह माध्यम को अमलिय बनाता है जिससे पाचक रसों को क्रिया करने में सहायता मिलती है पाचक रस यानि जठर रस प्रोटीन को सरल पदार्थों में विघटित कर देता है प्रिश्ट सत्रह पर उपर के भाग में अलग रंग में लिखा हुआ है कभी कभी जब आप जल्दी जल्दी खाते हैं अथवा खाते समय बात करते हैं आपको खांसी उठती है या हिचकी आती है अथवा घोटन का अनुभव होता है ये खाद कणों के श्रास नली में प्रवेश करने के कारण होता है श्रास नली नासिका से आने वाली वायू को फेफणों तक ले जाती है ये ग्रसिका के साथ साथ चलती है परंटू ग्रसनी में वायू एवं भूजन मार्ग एक ही होते हैं फिर भोजन को श्रास नली में प्रवेश करने से किस प्रकार रुका जाता है भोजन निगलने के समय एक मासल, रचना, वॉल्व का कारे करती है जो श्रास नली को ढख लेती है, तथा भोजन को ग्रस्नी में भेज देती है संयोग वशा यदि भोजन के कण श्रास नली में प्रवीश कर जाते हैं तो हमें घुटन का अनुभव होता है, तथा हिचकी आती है या खांसी उठती है शुद्रांथ शुद्रान्त लगभग 7.5 मीटर की लंबी अत्यदे कुंडलित नली है यह यक्रित इवं अग्नियाशे से श्राव प्राप्त करती है इसके अत्रित इसकी भित्ती से भी कुछ रस श्रावित होते है यक्रित गहरे लाल भूरे रंग की ग्रंथी है जो उदर के उपरी भाग में दाहिनी यानि दक्षन की ओर अवस्थित होती है यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथी है यह पित्तरस श्रावित करती है जो एक थैली में संग्रहित होता रहता है इसे पित्ताशे कहते हैं जैसा की चित्र दो दशमलव दो में बताया गया है पित्तरस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है अग्नियाशे हलके पीले रंग की बड़ी ग्रंथी है जो आमाशे के ठीक नीचे स्थित होती है जैसा की चेत्र 2.2 में बताया गया है अग्नियाश्यक रस कार्बोहाइड्रेट्स एवं प्रोटीन पर क्रिया करता है तथा इनको उनके सरल रूप में परिवर्दित कर देता है आंशिक रूप से पचा हुआ भोजन अब शुद्रांत्र के निचले भाग में पहुँच जाता है जहां आंत्र रस पाचन क्रिया को पूर्ण कर देता है कार्बोहाइड्रेट्स सरल शरकरा जैसे की ग्लूकोज में परिवर्दित हो जाते हैं वसा वसा अमल एवं ग्लिस्रॉल में तथा प्रोटीन एमीनो अमल में परिवर्दित हो जाती है प्रिश्ट सत्रह के निचले भाग में चित्र 2.8 में अलेकसिस सेंट मार्टिन का गोली का घाव बताया गया है यहां लिखा है एक विलक्षन दुरघटना द्वारा आमाशय की कारिप्रनाली की खोज हुई सन 1822 इसवी में अलेकसिस सेंट मार्टिन नामक व्यक्ती गोली लगने के कारण बुरी तरहां से घायल हुआ गोली से वक्ष शती ग्रस्थ हो गया तथा आमाशय में एक छिद्र हो गया उसे विलियम ब्यूमोंट नामक अमरीकी सैनिक चिकित्सक के पास ले जाया गया चिकित्सक ने उसकी जान तो बचा ली परन्तु वो आमाशय का छिद्र भली भाती बंद ना कर सका तथा उसने छिद्र को पट्टी से ढख दिया जैसा की चित्र 2.8 में बताया गया है ब्यूमोंट को छिद्र में से आमाशय के अंदर जहाकने का दुरलब अफसर प्राप्थ हुआ उसने कुछ रोचक प्रेक्षन किये ब्यूमोंट ने देखा कि आमाशय भोजन का मन्थन कर रहा था इसकी भित्ती से तरल स्रावित हो रहा था जो भोजन को पचा सकता था उसने ये भी देखा कि आमाशय क्षुद्रांत्र में तब ही खुलता है जब आमाशय में भोजन का पाचन पूरा हो जाता है प्रिष्ट अठा रहे शुद्रांत्र में अवशोशन पचा हुआ भोजन अवशोशित कर शुद्रांत्र की भित्ती में स्थित रुधिर वाहिकाओं में चला जाता है इस प्रक्रम को अवशोशन कहते हैं शुद्रांत्र की आंतरिक भित्ती पर उंगली के समान उभरी हुई सन रचनाय होती है जिन्हें दीर्ग रोम अत्वा रसांकुर कहते हैं क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि दीर्ग रोम की आंतर में क्या भूमिका है दीर्ग रोम पचे हुए भोजन के अवशोशन हेतु तलक शेत्र बढ़ा देते हैं प्रतेक दीर्ग रोम में सुक्ष में रुधिर वाहिकाओं का जाल फैला रहता है दीरगुरोम की सतह से पचे हुए भोजन का अवशोशन होता है तथा यह रुधिर वाहिकाओं में चला जाता है अवशोशित पदार्थों का स्थानांतरण रुधिर वाहिकाउं द्वारा शरीर के विभिन भागों तक होता है जहां उनका उप्योग जटल पदार्थों को बनाने में किया जाता है इस प्रक्रम को स्वांगी करण कहते हैं कोशिकाउं में उपस्थित ग्लूकोस का विगटन ऑक्सिजन की सहता से कारबन डायोकसाइड एवं जल में हो जाता है और उर्जा मुक्त होती है भोजन का वहभाग जिसका पाचन नहीं हो पाता अथवा अवशोशन नहीं होता ब्रिहदांत्र में भेज दिया जाता है ब्रिहदांत्र ब्रहदांत्र क्षुद्रांत्र की अपेक्षा चोड़ी एवं छोटी होती है ये लगभग डेड़ मीटर लंबी होती है इसका मुख्यकार जल एवं कुछ लवणों का अवशूशन करना है बचा हुआ अपचित पदार्थ मलाशे में चला जाता है तथा अर्ध ठोस मल के रूप में रहता है समय समय पर गुदा द्वारा ये मल बाहर निकाल दिया जाता है इसे निश्कासन कहते है प्रिष्ट अठारा के अंतिम भाग में दस्त के बारे में लिखा हुआ है कभी-कभी आपको जल रूपी पतले मल के बार-बार निश्कासन की आवश्रक्ता होती है इस्थिती को दस्त कहते है ये संक्रमन खाद्य विशाक्तता अथवा अपच के कारण होता है भारत में विशेशकर बच्चों में ये अति सामान निस्थिती है चर्मा वस्था में ये घातक भी हो सकता है इसका मुख्य कारण शरीर से जल एवं लवन की अतिधिक ख्षती होना है इसे सहचता से नहीं टालना चाहिए चिकित्सक के पास जाने से पूर्वी रोगी को उबाल कर ठंडा किये हुए जल में एक चुटकी नमक एवं चीनी घूल कर पिलाना चाहिए इसे जीवन रक्षक घूल अत्वा O.R.S. कहते हैं दो दशमलव तीं घास खाने वाले जन्दूओं में पाचन क्या आपने गाय, भैस तथा घास खाने वाले यानि शाकाहारी अन्यजंतूओं को देखा है वे उस समय भी लगातार जुगाली करते रहते हैं जब वे खा न रही हूँ वास्तव में वे पहले घास को जल्दी-जल्दी निगल कर आमाशय के एक भाग में भंडारित कर लेते हैं ये भाग रूमेन अत्वा प्रथम आमाशय कहलाता है रूमेनेंट में आमाशय चार भागों में बटा होता है जैसा की चित्र दो दशमलव नौ में बताया गया है रूमेन में भोजन का अन्शिक पाचन होता है जिसे जुगाल या कड कहते हैं परंतुबाद में जन्तु इसको छोटे पिंडकों के रूप में पुनह मुख में लाता है तथा जिसे वहच चबाता रहता है इस प्रक्रम को रूमन्थन यानि जुगाली करना कहते हैं तथा ऐसे जन्तु रूमिनेंट अत्वा रूमन्थी कहलाते हैं यहां प्रिष्ठ 18 पर चित्र 2.9 दिया गया है यह किसी रूमन्थी का आमाशे है यहां इस चित्र में गाय का पाचन तंत्र साथी उसके आमाशे को खास तोर पर बताया गया है प्रिष्ठ 19 घास में सेलिलोस की प्रचुरता होती है जो एक प्रकार का कार्बोहाइडरेट है किसी रूमिनेंट अत्वा रूमन्थी पशु हिरन आदी के रूमेन में सेलिलोस का पाचन करने वाले जीवानू पाय जाते हैं बहुत से जन्तू एवं मानव सेलिलोस का पाचन नहीं कर पाते। पहेली जानना चाहती है कि ये जन्तू भूजन करते समय इसे भलिभाती क्यों नहीं चबा पाते। बूजो जानना चाहता है कि मनुष्य मवेशियों की तरहां सेलिलोस को क्यों नहीं पचा सकता। जानवरों जैसे घोडा, खरगोश, आदी में क्षुद्रांत्र एवं ब्रहदांत्र के बीच एक ठैली नुमा बड़ी संरचना होती है जिसे अंधनाल कहते हैं इस अंधनाल के बारे में आपने चित्र 2.9 में सुना भोजन के सेलिलोस का पाचन यहां पर कुछ जीवानूं द्वारा किया जाता है जो मनुष्य के आहार नाल में अनुपस्थित होते हैं अब तक आपने उन जन्तूं के विशे में पढ़ा जिनमें पाचन तंत्र पाया जाता है परन्तू ऐसे बहुत से सूक्ष्म प्राणी हैं जिनमें ना तो मुख होता है और ना ही पाचन तंत्र फिर वे किस प्रकार भोजन का अंतर ग्रहन करते हैं तथा उसका पाचन करते हैं खंड 2.4 में आप भोजन ग्रहन करने की एक अन्य रोचक विधी का अध्यायन करेंगे 2.4 अमीबा में संभरण एवं पाचन अमीबा जलाशयों में पाया जाने वाला एक कोशिक जीव है अमीबा की कोशिका में एक कोशिका जिल्ली होती है एक गोल सगन केंद्रक एवं कोशिका द्रव में बुलबुले के समान अनेक धानिया होती है जैसा की चित्र 2.1 में बताया गया है अमीबा निरंतर अपनी आकृती एवं स्थिती बदलता रहता है यह एक अत्वा अधिक अंगुली के समान प्रवर्धन निकालता रहता है जिन्हें पादाभ अत्वा कृतिम पाव कहते हैं जो इन्हें गती देने एवं भोजन पकड़ने में सहायता प्रदान करते हैं अमीबा कुछ सुक्ष्म जीवों का आहार करता है जब इसे भोजन का आभास होता है तो यह खाद्यकन के चारों और पादाभ विक्सित करके उसे निगल लेता है खाद्यपदार्थ उसकी खाद्यधानी में फस जाते हैं जैसा की चित्र 2.1 में बताया गया है यहां प्रिष्ठ 19 में चित्र 2.1 में अमीबा का चित्र दिया गया है जिसमें उसके अलग-अलग भागों को बताया गया है वे अलग-अलग भाग हैं केंद्रक, पादाभ, खाद्यकनिका यानि अंतरग्रहन, खाद्यधानिया, बहिक्षेपित अप्षिष्ट खाद्यधानि में ही पाचक, रस, श्रावित होते हैं ये खाद्यधार्थ पर क्रिया करके उन्हें सरल्पदार्थों में बदल देते हैं पचा हुआ खाद्य धीरे-धीरे अवशोश्ट हो जाता है अवशोशित पदार्थ अमीबा की वृद्धी, रकरखाव एवं गुणन के लिए उपयोग किये जाते हैं बिना पचा अप्षिष्ट, खादे धानी द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है भोजन के पाचन का आधार भूत प्रक्रम सभी प्राणियों में समान है जिसमें खादे पदार्थ सरल पदार्थों में परिवर्थित किये जाते हैं एवं उर्जा मुक्त होती है अगले अध्याय में आप आंत्र द्वारा अवशोशित खादे पदार्थों का शरीर के अन्य भागों में स्थानांतरण के विशय में सुनेंगे प्रिष्ट बीस प्रमुख शब्द अवशोशन अमीनु अम्ल स्वांगी करण पित रस मुख गुहिका रदनक सेलिलूस पाचनतंत्र निशकासन वसा अम्ल खाद्यधानी पित ताशय क्रिंतक अंतर ग्रहन यक्रित चवरनक ग्रसिका अग्न्याशय अग्रचमरनक पादाभ रूमेन रूमिनेंट या रूमन्थी लाला ग्रन्थी दीर घुरूम आपने क्या सीखा? जन्तु पोशन में पोशन आवशक्ताएं भोजन अंतर ग्रहन की विधियां एवं शरीर में इनका उपयोग सम्मिलित है पाचक रस श्रावित करने वाली मुख्य ग्रन्थियां है एक लाला ग्रन्थी दो यकृत एवं तीन अग्नियाशय आमाशय की भित्ती एवं शुद्रांतर की भित्ती भी पाचक रस श्रावित करती है विभिन जीवों में भोजन ग्रहन करने की विधियां भी भिन्न है पोशन एक जटिल प्रक्रम है जिसमें पहला अंतर ग्रहन दूसरा पाचन तीसरा अवशोशन चौथा स्वांगी करण एवं पाचवा निशकासन शामिल है मंड जैसे कार्बोहाइड्रेट का पाचन मुख में ही प्रारंभ हो जाता है प्रोटीन का पाचन आमाशय में प्रारंभ होता है यकृत द्वारा श्रावित प्रित्थ अग्याशय से अग्याशयक श्राव एवं शुद्रांतर भित्ती द्वारा श्रावित पाचकरस की क्रिया से बोजन के सभी घटकों का पाचन शुद्रांत्र में पूरा हो जाता है जल एवं कुछ लवन ब्रहदांत्र में अवशोशत होते हैं अवशोशत पदार्थ शरीर के विभिन भागों को स्थानांतरित कर दिये जाते हैं बिना पचे अपशिष्ट जिनका अवशोशन नहीं होता मल के रूप में गुदा द्वारा शरीर के बाहर निकाल दिये जाते हैं प्रिष्ट 21 गाई, भैस, इवं हेरन जैसे घास खाने वाले जन्तू, रूमन्ती यानि रूमिनेंट कहलाते हैं वे पत्तियों का अंतर ग्रहन तीवरता से करके उन्हें निगल लेते हैं तथा रूमेन में भंडारित कर लेते हैं कुछ अंतराल के बाद भोजन पुनह मुख में आ जाता है और पशु धीरे-धीरे जुगाली कर उसे चबाते हैं अमीबा में भोजन का अंतर ग्रहन पादाब की सहता से होता है तथा इसका पाचन खाद्य धानी में होता है अभ्यास एक उचत शब्द द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ती कीजिए क मानव पोशन के मुख्य चरण रिक्त स्थान एक रिक्त स्थान दो रिक्त स्थान तीन रिक्त स्थान चार एवं रिक्त स्थान पाँच है ख मानव चरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम रिक्तिस्थान है ग आमाशय में हाइड्रोक्लूरिक अम्ल एवं रिक्तिस्थान का स्राव होता है जो भोजन पर क्रिया करते हैं ग शुद्रांत्र की आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान अनेक प्रवर्थ होते हैं जो रिक्तिस्थान कहलाते हैं च अमीबा अपने भोजन का पाचन रिक्तिस्थान में करता है दो सत्य एवं असत्य कतनों को चिन्हित कीजिये क मंड का पाचन आमाशे से प्रारंब होता है क जीब लाला ग्रंथी को भोजन के साथ मिलाने में सहायता करती है ग पित्ताशे में पित्त रस अस्थाई रूप से भंडारित होता है गहर रूमिनेंट निगली हुई घास को अपने मुख में वापस लाकर धीरे धीरे चबाते रहते है तीन निम्न में से सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाईए क वसा का पूर्ण रूपेन पाचन जिस अंग में होता है वह है एक आमाशय, दो मुख, तीन शुद्रांत्र, चार ब्रिष्ठ बाईश ख जल का अवशूशन मुख तह जिस अंग द्वारा होता है वह है एक आमाशय, दो ग्रसका, तीन शुद्रांत्र, चार ब्रिष्दांत्र चार, कॉलम A में दिये गए कथनों का मिलान, कॉलम B में दिये गए कथनों से कीचिए कॉलम A, खाद घटक, जैसे कार्बोहाइडरेट्स, प्रोटीन, वसा कॉलम B, पाचन के उत्पाद, जैसे वसा अमल एवं ग्लिसरोल, शरकरा, अमीनो अमल पांच, दिर्ग रूम क्या हैं, वह कहां पाए जाते हैं, एवं उनके कार्य क्या हैं छे, पित कहां निर्मित होता है, ये भोजन के किस घटक के पाचन में सहाय था करता है साथ, उस कार्बोहाइडरेट का नाम लिखिए, जिनका पाचन रूमिनेंट द्वारा किया जाता है, परन्तु मानव द्वारा नहीं, इसका कारण बताईगे आठ, क्या कारण है कि हमें ग्लूकोस से उर्जा तोरंत प्राप्त होती है नौ, आहार नाल के कौन से भाग द्वारा निम्न क्रियाएं संपादित होती है एक, पचे भोजन का अवशोशन, रिक्त स्थान दो, भोजन को चबाना, रिक्त स्थान तीन, जिवानू नश्ट करना, रिक्त स्थान चार, भोजन का संपूर्ण पाचन, रिक्त स्थान पाँच, मल का निर्माण, रिक्त स्थान दस, मानव एवं अमीबा के पोशन में कोई एक समानता एवं एक अंतर लिखिए तेईस, ग्यारहे कॉलम ए में दिये गए शब्दों का मिलान, कॉलम बी के उचित कथन से कीजिए कॉलम ए, क, लाला ग्रन्थी ख, आमाशे ग, यक्रित ग, मलाशे च, शुद्रांत्र च, ब्रहदांत्र कॉलम बी एक, पित्तरस का स्रवन दो, बिना पचे भूजन का भंडारन तीन, लाला रस स्रावित करना चार, अमल का निर्मूचन पांच, पाचन का पूरा होना छे, जल का अवशूशन साथ, मलत्याग बारह चित्र दो दश्यमलव एक, एक में दिये हुए पाचन तंत्र के आरेख को नमांकित कीजिए यहां प्रिष्ट तेईस पर चित्र दो दश्यमलव एक, एक दिया गया है जिसमें मानव पाचन तंत्र के कुछ भागों को बताया गया है तेरह क्या हम कीवल हरी सबजियों या घास का भूजन कर जीवन निर्वाह कर सकते हैं? चर्चा कीजिए एक, किसी चिकितसक से मिलकर यहां दिये गए विशे में जानकारी एकत्र कीजिए क, किन परिस्थितियों में किसी रोगी को ग्लुकोज की ड्रिप लगाने की अवश्यक्ता होती है? क, रोगी को ग्लुकोज कब तक दिया जाता है? ग, रोगी की अवस्था के सुधार में ग्लुकोज का क्या योगदान है? अपनी नोटबुक में इनके उत्तर लिखे प्रिष्ट 24 दो, पता लगाईए कि विटामिन क्या है इनके बारे में यहां जानकारी एकत्र कीजिए क, हमारे आहार में विटामिन की क्या आवश्चक्ता है क, विटामिन प्राप्त करने के लिए हमें किन फलों अत्वा सबजियों का नियमित उप्योग करना चाहिए अपने द्वारा एकत्र जानकारी के आधार पर एक प्रिष्ठ की टिपणी लिखिए आप इसके लिए किसी चिकित्सक, डाइटीशन, अपने अध्यापक अत्वा किसी अन्य जानकार व्यक्ती, अत्वा श्रोध की सहायता से प्राप्त कर सकते हैं तीन अपने मित्रों, पडोसीयों, एवं सहपाठियों से दूध के दात समबंधी आँखडे एकत्र कीजिए अपने आँखडे सारिनी बध कीजिए इसे करने का एक तरीका सारनी में बताया गया है यहां सारनी में क्रम संख्या एक, दो, तीन, चार और पांच लिखी है इसके आगे प्रथम दात गिरने के समय की आयू, अंतम दात गिरने के समय की आयू, दातों की संख्या और गिरने वाले दातों की एवं उनके स्थान पर निकले नए दातों की संख्या इन सभी जगाहों को आपको अपने मित्रूं परूसियों एवं सहपार्थियों से बात करके आंकड़ों के साथ भरनी है कम से कम 20 बच्चों के आंकड़े एकद्र कीजिए तथा पता लगाई ये कि दूद के दांत गिरने की ओसत आयू क्या है आप इसके लिए अपने मित्रों की सहायता भी प्राप्त कर सकते हैं क्या आप जानते हैं किसी बकरी के दूद में मिलने वाली वसा की सनरचना गाई के दूद की वसा की अपेक्षा सरल होती है अतहा बकरी के दूद का पाचन गाई के दूद की अपेक्षा आसान होता है अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनी पाथे पुस्तक तक्नीकी नियंत्रन बटी लैंग लिंग्डो तक्नीकी सहायक विकास सांगवान निर्माण सहयोग तनु गुपता निर्माण एवं निर्देशन वंधना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत